हाई मैं हूँ तानिया, LTP वीडियोज की एक और गड़ी में आपका स्वागत है हम सीखेंगे रूलेट कैसे खेलते हैं, इससे पहले कि हम खेल पर जाएं आपको पता था रूलेट एक खेल है, ये एक फ्रांसेसी शब्द है, अर्थे छोटा बहिया तो चलिए खेल की तरफ मेरे साथ है प्रिंसल और प्रीमा और ये मेरे साथ आपको खेल सिखाएंगे रूलेट रूलेट किसमत का खेल है, जिसमें खिलाडी एक या अंकों का संयोज अचुनता है उस पर दाव लगाता है और उम्मीद करता है कि जब रूलेट बॉल घुमाई जाईगी तो वो विजटांग को हिट करेगा रूलेट के खेल में एक पईया होता है, जिसमें स्लोट होते हैं, जिनमें एक निश्चीत क्रम में 1-6 संग और एकल शुन्य होता है जिसका आर्थी ये हुआ कि कुल सदती संग होते हैं, यानी 6-36 ये अंग टेबल पर भी लिखे होते हैं, जिन पर खिलाडी अपना दाव लगा सकते हैं रूलेट में प्रयोग किये जाने वाले चिप्स, दूसरे खेलों में प्रयोग होने वालों से अलग हैं आये इसे बहतर समझते हैं हर रूलेट टेबल पर रंगदाल चिप्स होते हैं, जिन पर अलग निशान देही होती हैं। वो निशान उस विशिष्ट टेबल के लिए होते हैं और टेबल पर खेल रहे अलग-अलग खिलाणियों को पहचानने में हमारी सहायता करते हैं। ये चिप्स टेबल के नियूनितम और उच्चतम दाव सीमा के अनुसार होते हैं। आप नगदी चिप्स के साथ भी खेल सकते हैं। आईए अब दाव लगाने के विकल्प सीखते हैं। रूलेट में दो विकल्प हैं। अंदरूनी दाव और बाहरी दाव। अंदरूनी दाव के चार स्थान हैं। स्ट्रेट अप, स्प्लिट, कॉर्णर, स्ट्रीट और छे लाइन। बाहरूनी दाव में शामित हैं। डजन्स, कॉलम, इवन चांसेस। आईए इन सभी विकल्पोबर नजर डालते हैं। स्ट्रेट अप स्ट्रेट अप एक दाव है जो शुन्य से 36 के बीच किसी एक खास अंक पर होता है। भुकतान आपकी दाव राशी के 35 गुना होता है। स्प्लिट अगला है स्प्लिट जब आप चोक और खाने के दो अंको की सांजी लाइन पर चिप रखते हो, उसे स्प्लिट कहा जाता है। भुकतान आपकी दाव राशी का 17 गुना होता है। कॉर्णर बैट कॉर्णर बैट ये चार नंबरी दाव हैं जो चिप को अंको के सांजे कोने पर रखकर लगाया जाता है। भुकतान आपके दावे का 8 गुना है। स्ट्रीट बैट स्ट्रीट बैट एक ही लाइन में मौझुद 3 क्रमवार अंकों पर लगाया गया दाव स्ट्रीट बैट है। ये दाव लगाने के लिए चिप को पंक्ती के बाहरी कोने पर रखा जाता है। इस दाव के लिए भुकतान आपकी दाव राशी का 11 गुना है। सिक्स लाइन बैट दो सटी हुई राखों पर दाव को सिक्स लाइन बैट कहते हैं। ये दाव लगाने के लिए आपको चिप दो रेखाओं के बाहरी सांजी कोने पर रखनी होती है। भुकतान पाज गुना है। आईए अंधरूनी विकल्प को सपष्ट करते हैं। प्रीमा नीले रंग के चिप्स प्रयोग कर रही है। और उसने चिप्स को साथ अंग पे रखा है जो एक स्ट्रेट अप है। 18, 21 जो एक स्प्लिट है। और 26, 27, 29 और 30 के बीच जिसे कॉर्नर बैट कहते हैं। अप्रिंसन हरी चिप्स प्रयोग कर रहा है। और उसने अपना दाव अंग 26, 23 और 32 जो अब स्ट्रेट अप्स है। शुन्य तीन स्प्लिट, 10 से 12 जो के स्ट्रीट है। और मैं अपने भाग्यशाली अंग पर नगदी चिप्स लगाती हूँ, जो है 22। अब जब सभी खिलाडी अपने दाव लगा चुके हैं तो डीलर बॉल को घुमाएगी। आप तब तक दाव लगा सकते हैं जब तक वो नहीं खेहेगी और दाव नहीं। और कोई दाव? ओके, अब कोई दाव नहीं। थैंक यू, गुड लग। इस समय खिलाडी अपने दाव को बढ़ा, हटा या बदल नहीं सकते। अब बॉल 26 पर रुक गई है। इसे कहते हैं एक विज़ेत अंग। लगता है तुम्हें कोई लखी नमबर मिल गया? येस, यह हमारी शादी की तारिक है। बढ़ी या! Congratulations, ma'am! Thank you! And ये आपके लिए? Thank you, ma'am! ये टिप डेल्ट इन बॉईज अन गर्ल्स के लिए? प्रिमा ने 26 पर एक चिप रखा था। इसलिए वो 35 चिप्स जीतती है। प्रिंसन ने 3 चिप्स रखे हैं तो वो 105 चिप्स जीतता है। Thank you, sir! इसके साथ हमने सीखा अंद्रूनी दाव। अब वो समय हैं बहरूनी दाव सीखने का। हम इवन चांसिस के साथ शुरुआत करते हैं। इसमें लाल काला समविश्रम उच्चनीम्न शामिल है। लाल ये दाव पहिये के सभी लाल अंको के लिए है। काला पईये के सभी काले अंकों के लिए सम एक से छतीस तक की सभी सम अंकों के लिए विशम एक से छतीस तक सभी विशम अंकों के लिए नीमन, एक से अठारा के बीच के अंको के लिए, उच्छे उन्नीस से च्छतीस और उससे उच्छे दाव के लिए यदि आप उपर के किसी संयोजन में जीतते हैं, तो भुकतान आपकी दाव राशी के एक गुना होगा इससे आम तोर पर इवन मनी या इवन चांसिस कहा जाता है अब वक्त है जानने का डजन्स और कोलम के बारे में डजन्स बारा अंकों का संयोजन होते हैं, जैसे एक से बारा तेरा से चौवीस और पच्चीस से च्छतीस यदि आप इन में से किसी संयोजन पर दाव लगाते हैं और जीतते हैं, तो भुक्तान आपकी दाव राशी से दुगना होगा कॉलम बेट कॉलम बेट में खिलाडी किसी भी उस कॉलम पर अपना दाव लगाता है, जिसमें उसे लगता है कि जीतने वाला नंबर होगा अब आपको ये हमेशा याद रखना है कि अगर विजेता अंक्षुन्य है तो सभी बाहरूनी दाव हार जाएंगे. चलो कुछ मज़ा करते हैं. प्रिंसन कुछ नगदी चीप लाल पर रखता है और कुछ रंगदार चिप्स उच्छ पर. प्रिमा दस हरे रंग के चिप्स काले पर और नगदी चिप्स पहले और दूसरे कॉलंब पर रखती हैं. चलिए देखते हैं, मुझे लगता है कि मैं दूसरे और तीसरे डजन पर रखूँगी. डीलर पहिया घुमाती है और दाव नहीं का एलान करती है. और इस बार विजित आंग है 21 21 एक लाल अंग है विशम और उच अंग जो के दूसरे डजन और तीसरे कॉलम में आता है मुझे यकीन है कि आप इस सब खेल में अपनी किस्मत आजमाने के लिए तयार हैं आपसे जल्दी मिलने की आशा करते हैं डेल्टीन कसीनोज में बाई